Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज के इस वीडियो में कुछ ऐसे संकेतों के बारे में समझेंगे जो आपको सुनिश्चित करते हैं कि आपकी गर्भावस्था स्वस्थ चल रही है, गर्भ में बच्चा आरामदायक स्थिति में है और समय के साथ बच्चे की वृद्धि और विकास बिल्कुल सही है। सबसे पहला है पेशाब में वृद्धि। बार बार पेशाब आना एक बड़ा संकेत है कि स्वस्थ गर्भावस्था शरीर में तरल पदार्थ बढ़ा रही है और इसीलिए आपके किडनी को अधिक काम करना पड़ता है। इसके अलावा जब गर्भ में शिशु का विकास हो रहा होता है तो गर्भाशय भी फैल रहा होता है और यूरिनरी ब्लैडर पर दबाव पड़ रहा होता है और इन्हीं सभी चीज़ों के कारण आपको अधिक यूरिन पास करने का मन होता है। तो अगर आपके साथ ऐसा हो रहा है तो ये स्वस्थ गर्भावस्था का एक बहुत ही बड़ा संकेत माना जाता है। नेक्स्ट है उल्टी और सुबह जी मिचलाना, मॉर्निंग सिकनेस। ये बहुत ही महत्वपूर्ण लक्षण है जिसे आप शुरुआती महीनों में महसूस करेंगे और ये आपके स्वस्थ गर्भावस्था का एक बड़ा संकेत होता है। मॉर्निंग सिकनेस की समस्या से निपटने के लिए आपको हेल्दी और कम मसालेदार, कम ऑयली ही खाना चाहिए। उल्टी एक बड़ा संकेत है कि आपकी गर्भावस्था स्वस्थ चल रही है और आपके बच्चे को मिसकैरेज और कोई भी जन्म से जुड़ा खतरा कम होता है। इससे ये भी सुनिश्चित होता है कि बच्चे का जन्म समय से पहले नहीं होगा, यानी बच्चे का मस्तिष्क और फेफड़े ठीक से विकसित होंगे, बच्चे का आईक्यू बेहतर होगा। इसीलिए यदि आप मॉर्निंग सिकनेस का अनुभव कर रही हैं तो ये एक बड़ा संकेत है कि आपकी गर्भावस्था स्वस्थ चल रही है। नेक्स्ट है स्तन का बढ़ना और कोमल हो जाना। स्वस्थ गर्भावस्था का अगला बड़ा लक्षण आपके स्तन में कोमलता और वृद्धि का आना है। ऐसा गर्भावस्था में हार्मोन जैसे प्रोजेस्ट्रॉन और एस्ट्रोजन हार्मोन्स के कारण होता है। ये हार्मोन गर्भावस्था में बहुत महत्वपूर्ण हार्मोन है। ये हार्मोन आपके शरीर में अपना स्तर बदलते हैं और जिसके कारण स्तनों की बनावट में बहुत तेजी से बदलाव आता है और आपके स्तन में रक्त की मात्रा अधिक हो जाती है। साथ ही गर्भावस्था के दौरान आपके शरीर में दूध का उत्पादन भी शुरू हो जाता है। आपका शरीर स्तनपान कराने की तैयारी कर रहा होता है ताकि बच्चे को स्तनपान कराया जा सके। ये सभी बदलाव आपके स्तन को कोमल और बड़ा बना देंगे। ये और कुछ नहीं बल्कि एक स्वस्थ गर्भावस्था का संकेत है। नेक्स्ट है थकावट और कमजोरी। गर्भावस्था के पूरे 40 सप्ताह के दौरान आपको थकान, ऊर्जा में कमी का अनुभव हो सकता है। ये सब हार्मोनल परिवर्तनों के साथ साथ गर्भ में बच्चे के विकास के कारण होता है। आपको अधिक वजन उठाना पड़ता है जिससे आप जल्दी थक जाते हैं, बार बार लेटने का मन करता है। तो अगर आपके थकान का स्तर बढ़ गया है तो ये भी दर्शाता है कि आपकी गर्भावस्था स्वस्थ चल रही है। वाइट डिस्चार्ज होना। स्वस्थ गर्भावस्था का अगला लक्षण है डिस्चार्ज होना। इसके लिए जिम्मेदार हार्मोन एस्ट्रोजन हार्मोन है। ये स्राव के कारण आपको प्राइवेट एरिया में गीलापन महसूस हो सकता है। ये आपके गर्भाशय ग्रीवा को किसी भी प्रकार के संक्रमण से बचाने के लिए होता है। लेकिन ये आप देख ले कि वाइट डिस्चार्ज बिना गंध वाली और सफ़ेद होना चाहिए। आपको पेशाब में जलन या सूजन नहीं होनी चाहिए, खुजली ना हो, बुखार ना हो, ये सब इन्फेक्शन के निशानी होते हैं।
इन लक्षणों के बिना अगर आपको डिस्चार्ज हो रहे हैं तो ये स्वस्थ गर्भावस्था का संकेत माना जाता है। बच्चे की दिल की धड़कन, ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण लक्षण है। गर्भावस्था के 5वें से 8वें सप्ताह के बीच बच्चे की दिल की धड़कन आ जानी चाहिए और ये 110 से 160 BPM के बीच हो तो ये बहुत ही अच्छा संकेत माना जाता है, यानी आपकी गर्भावस्था स्वस्थ चल रही है। तो ये थे वो 6 मुख्य संकेत जो आप अपनी गर्भावस्था के दौरान देख सकते हैं और ये पहली तिमाही में हो सकता है। तो उम्मीद करती हूँ कि जानकारी पसंद आई होगी। पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें।